नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Target Gurukul में। दोस्तों इस वीडियो में मैं Allahabad University के लिए आपको कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्वेश्चन को दोस्तों कराने वाला हूं इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ आप लोगों को समय पर मिलते रहें। और आप अगर हमारे Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Telegram चैनल से जुड़ जाइए, वहां आपको सारे चीज़ों का पीडीएफ मिलता रहेगा। और हमारे WhatsApp ग्रुप में भी जुड़ना चाहते हैं तो वहां WhatsApp का नंबर भी है, वहां आप हमारे WhatsApp ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला प्रश्न कह रहा है कि वैदिक काल की जानकारी का प्रमुख स्रोत कौन सा है। जो वैदिक काल था उसकी जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती है। ऑप्शन है दोस्तों पुराण, बी है वेद, सी है उपनिषद और डी है ये सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, वेद हैं जो उनसे हमें वैदिक काल की जानकारी प्राप्त होती है। दोस्तों ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है। ऑप्शन है दोस्तों ऋग्वेद, बी है सामवेद, सी है यजुर्वेद और डी है अथर्ववेद। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, जो हमारा ऋग्वेद है वो सबसे प्राचीन वेद माना जाता है दोस्तों हिंदू धर्म ग्रंथों में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न कर रहा है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में किया गया है। गायत्री जो मंत्र होता है दोस्तों ओम भूर्भुवः स्वः, उसका उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में मिलता है। दोस्तों ऑप्शन है दोस्तों ऋग्वेद, बी है सामवेद, सी है यजुर्वेद और डी है अथर्ववेद। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन ए, ऋग्वेद में ही गायत्री मंत्र का भी उल्लेख मिलता है। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि ऋग्वेद में इंद्र को किस देवता के रूप में उल्लेखित किया गया है। यानी कि जो ऋग्वेद में इंद्र को किस देवता के रूप में बताया गया है। ऑप्शन है दोस्तों जल का देवता, बी है अग्नि का देवता, सी है वर्षा का देवता और डी है वायु का देवता। तो दोस्तों ऋग्वेद में इंद्र को वर्षा के देवता के रूप में दिखाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से किस नदी को ऋग्वेद में मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा, ये तीनों नाम है दोस्तों, मातेतमा, देवीतमा और नदीतमा को संबोधित किया गया है। दोस्तों इन नामों से संबोधित किया गया है। ऑप्शन है दोस्तों सिंधु, बी है यमुना, बी है तिस्ता, वितस्ता और डी है सरस्वती। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सरस्वती नदी को दोस्तों ऋग्वेद में मातेतमा, देवीतमा और नदीतमा कहा गया है। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि कौन सा वेद मूलतः कर्मकांड प्रधान ग्रंथ है। कर्मकांड का मतलब होता है दोस्तों जिसमें कर्मों के बारे में बताया गया होता है। तो कर्मकांड प्रधान ग्रंथ कौन सा है। ऑप्शन है दोस्तों ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, यजुर्वेद में दोस्तों कर्मकांड के बारे में बताया गया है।
अगला दोस्तों प्रश्न कह रहा है कि जादू टोना ब्रह्म ज्ञान औषधि प्रयोग का वर्णन किस वेद में किया गया है? ऑप्शन है दोस्तों ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, अथर्ववेद में जो है दोस्तों वो इन सब बातों का उल्लेख किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न कर रहा है कि जीतल तथा टांका नामक सिक्के किसने चलवाए, यानी कौन सा राजा था जिसने जीतल और टंका नाम के सिक्के जो है दोस्तों चलवाए थे। ऑप्शन दोस्तों इल्तुतमिश, बी है बलबन, सी है ऐबक और डी है अकबर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन ए, इल्तुतमिश ने जीतल और टंका नाम के सिक्के जो है दोस्तों चलवाए थे। अगला प्रश्न कह रहा है कि सुल्तान को नियामत एक खुदाई किसने कहा है? ऑप्शन है दोस्तों इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक, बी है गयासुद्दीन बलबन और डी है अलाउद्दीन खिलजी, जिसपे फिल्म बनी थी पद्मावत। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा option number C, Ghiyasuddin Balban ने ये बातें कही थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि अपने विरोधियों के प्रति कठोर लौह एवं रक्त की नीति का पालन किसने किया था? ऑप्शन है दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी, बी है गयासुद्दीन खिल गयासुद्दीन बलबन, सी है कैकुबाद और डी है इल्तुतमिश। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, गयासुद्दीन बलबन ने लौह एवं रक्त की नीति का प्रयोग किया था अपने विरोधियों के प्रति। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि प्रसिद्ध फारसी एवं नवरोज किसने प्रारंभ किया था? प्रसिद्ध फारसी पर्व नैरोज को किसने प्रारंभ किया था? अलाउद्दीन खिलजी, बलबन, मोहम्मद तुगलक और डी है दोस्तों फिरोज शाह तुगलक। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, बलबन ने जो है दोस्तों ये चालू किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कर रहा है कि बारह सौ छियासठ ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद की मृत्यु के बाद कौन शासक बना था? ऑप्शन है दोस्तों रकनुद्दीन, मोहम्मद मंसूर, सी है बहाउद्दीन और डी है कैखुरव। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बहाउद्दीन जो है उसके बाद शासक बना था। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण करने वाला शासक था। ऑप्शन जलालुद्दीन खिलजी, बी है अलाउद्दीन खिलजी, सी है फिरोज तुगलक और डी है शेर शाह सूरी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, अलाउद्दीन खिलजी ने इस उपाधि को धारण किया था। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि अलाउद्दीन खिलजी ने खम्स में सुल्तान का हिस्सा एक बटा चार भाग स्थान पर के भाग स्थान पर बढ़ाकर कितना कर दिया था? दोस्तों जो खम्स होता है ना वो चोरी का या लूट का धन होता है, उसको खम्स कहा जाता था उस समय में। तो उसमें अलाउद्दीन खिलजी ने एक बटा चार भाग होता था उसको बढ़ाकर दोस्तों कितना कर दिया गया था, यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, उसने तीन बटे चार परसेंट उसमें राजा का हिस्सेदारी तय कर दी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं।
दोस्तों हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि अलाउद्दीन खिलजी ने दीवान मुस्तखराज की स्थापना की, यह संबंधित था। अलाउद्दीन खिलजी ने जो दीवान मुस्तखराज की स्थापना की थी वो किससे संबंधित था? ऑप्शन दोस्तों राजस्व विभाग से, बी है खम्स के निर्धारण से, सी है बाजार नियंत्रण से और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन ए राजस्व विभाग के लिए वो संबंधित था। दोस्तों अगला कह रहा है क्वेश्चन कि सितार और तबले के आविष्कार का श्रेय किसको दिया जाता है? यानी कि सितार और जो तबले का आविष्कार का स्रोत श्रेय है दोस्तों वो किसको दिया जाता है? ऑप्शन है दोस्तों अमीर खुसरो, बी है मलिक काफूर, सी है बैजू बावरा और डी है तानसेन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए अमीर खुसरो को इसकी उपाधि दी जाती है, इसका श्रेय दिया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा कह रहा है कि बरीद तथा मुनहियन संबंधित थे। ऑप्शन ए राजस्व विभाग से, बी सैन्य विभाग से, सी गुप्तचर विभाग से और डी कृषि विभाग से। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन सी गुप्तचर विभाग से संबंधित थे। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि तुगलक वंश का संस्थापक था। ऑप्शन दोस्तों जॉन खा, बी फिरोज खा, फिरोज शाह तुगलक, सी मोहम्मद तुगलक और डी है गयासुद्दीन तुगलक। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो दोस्तों ऑप्शन डी गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना की थी। ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों अगला प्रश्न कह रहा है कि मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा उठाए गए कदम जो असफल रहे थे वो कौन कौन से थे? तो ऑप्शन दोस्तों राजधानी परिवर्तन, बी सांकेतिक मुद्रा, सी है खुरासान अभियान और डी है ये सभी। तो इसमें से जितने ये कदम उसके द्वारा उठाए गए थे वो सभी असफल रहे थे, तो ये सभी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे भी कुछ क्वेश्चन है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, तो चलिए उन क्वेश्चन को भी देखते हैं। तो दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि दोस्तों निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? खैर सिकंदर को महान कहना यहाँ गलत हो जाएगा, तो महान काट दीजिए, वो उतना महान नहीं था जितना पे उसको महान कहा जाए। तो इसका जो सही ऑप्शन है दोस्तों महापद्मानंद, बी है घनानंद और सी है सुकल्प और डी है चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी धनानंद जो था वो नंदवंश का शासक, जिसको हराकर चंद्रगुप्त ने जो अपनी नींव डाली थी, मौर्य साम्राज्य की नींव डाली थी, तो वो धनानंद सिकंदर का सम, समकालीन था दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न करा कि पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था। ऑप्शन दोस्तों ईंटों से, बी पत्थर से, सी लकड़ी से और डी मिट्टी से। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन सी लकड़ी से उनका जो महल था वो बनाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न कह रहा है कि कौटिल्य चाणक्य यानी कि उनको विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, उनको कौटिल्य भी उनका नाम था, ने किसकी सहायता से भारत में मौर्य वंश की नींव डाली थी? जैसा कि मैंने आप लोगों को ऊपर बताया कि नंद वंश के, के का अंत करके जो चंद्रगुप्त मौर्य जी थे वो उन्होंने मौर्य वंश की नींव डाली थी। तो वो जो चाणक्य की मदद से ये काम करने में सफल हुए थे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य।
अगला क्वेश्चन कर रहा है कि कौटिल्य चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो इसका भी सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, चंद्रगुप्त मौर्य के वो प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए थे, क्योंकि वो उनके गुरु भी थे और उन्हीं की मदद से चंद्रगुप्त मौर्य ने वो नंदवंश की का अंत करके और अपना साम्राज्य विस्तृत किया था। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बराबर गया जिला की, बराबर एक जगह है जो गया जिला में पड़ता है, कि गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया था? ऑप्शन दोस्तों आजीविकों ने, बी है थारुओं ने, सी है जैनों ने और डी है तांत्रिकों ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, आजीविकों ने इसका उपयोग किया था। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि वह राजा, वह मौर्य राजा जो अमित्रघात के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन दोस्तों बिंदुसार, बी है बृहद्रथ, सी है अजातशत्रु और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन ए, बिंदुसार को अमित्रघात के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि अशोक के समय कौन सा शिलालेख धर्मादेश कलिंग युद्ध की विभत्सना की व्यक्त की गई है, यानी कि किस अभिलेख में उसके कलिंग युद्ध की विभत्सना की गई है। ऑप्शन है दोस्तों तेरहवां शिलालेख धर्मादेश, बी है धौली का कलिंग धर्मादेश, सी है जौगढ़ का धर्मादेश और डी है दसवां शिलालेख धर्मादेश। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन ए, तेरहवां जो उसका शिलालेख धर्मादेश था उसमें इसकी विभत्सना की गई है। अगला क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? ऑप्शन दोस्तों घटोत्कच गुप्त, बी है चंद्रगुप्त प्रथम, सी है श्रीगुप्त और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, श्रीगुप्त ने की थी। दोस्तों अगला प्रश्न कर रहा है कि इतिहासकार स्मिथ ने समुद्रगुप्त की बीजों से प्रभावित होकर उसे क्या कहकर पुकारा था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत का नेपोलियन कहकर उसे पुकारा था। किसको? समुद्रगुप्त को। दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए लिंक में उसका लिंक जो है दोस्तों, उसका नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उससे जुड़ जाइए और Telegram को भी ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।